Netherlands बनाम West Indies, West Indian flavour वापस आ रहा है बट इंटरनेशनल क्रिकेट में। जी हाँ, इंटरनेशनल क्रिकेट में West Indies जा रही है Netherlands खेलने के लिए और ये ODI Series का पहला मैच है। जी हाँ, पहला मैच 31 मई को इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से ढाई बजे खेला जाएगा और वो ढाई बजे जो है मैच स्टार्ट होने का टाइम, आपके लिए टॉस का टाइम कितने बजे होगा? दो बजे, जो कि आपके लिए क्रूशियल फैक्टर होगा क्योंकि उस समय कुछ स्क्वाड में चेंजेस आ सकते हैं, किसी प्लेयर की अनअवेलेबिलिटी हो गई तो वैसा कुछ हो सकता है। इसीलिए आपको दो बजे जो है सारे स्क्वाड के अपडेट्स चेक करने पड़ेंगे। कहाँ चेक करने? कहीं नहीं जाना है, सिंपली आप हमारा ऐप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। वहां पे आपको दो बज के दो या तीन मिनट के अंदर ना सारा नोटिफिकेशन आ जाएगा ऐसे, तो आपको वहां पे अपडेट मिल जाएगी कि फाइनल स्क्वाड अपडेट हो चुका है, अपनी चेंजेस कर लें। हमारा जो ये Fantasy Gully का वेबसाइट है वो भी आप चेकआउट करें, वहां पे बहुत कुछ मिलेंगी आपको। सिर्फ इस मैच, जैसे कि हम सिर्फ आईपीएल कवर नहीं करते, हम सिर्फ विमेंस इंडियन वीमेंस का कवर नहीं करते, इंडियन मेंस का कवर नहीं करते, वर्ल्ड ओवर क्रिकेट में जहां भी डोमेस्टिक इंटरनेशनल जो भी चल रहा है सब कवर करते हैं। जैसे कि आपके लिए लिखा हुआ है हमने, your one stop shop fantasy gaming destination. आपको जिस भी मैच के लिए इंटरनेशनल डोमेस्टिक चाहिए, फैंटेसी टिप्स चाहिए, टीम्स चाहिए, सब मिलेंगी, सारे सजेशंस मिलेंगी एक ही जगह पे, Fantasy Gully डॉट कॉम। वीडियो हम जितनी मैचेस की हो सकेगी उतनी बनाएंगे, लेकिन आपको सारे के टिप्स और ट्रिक्स मिल जाएंगे वेबसाइट पे, तो वेबसाइट जरूर चेक कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। तो ये पॉइंट्स ऑफ डिस्कशन यहाँ पे जैसे हमने लिख के रखे हैं, जो भी आपको चाहिए फैंटेसी गेमिंग खेलने के लिए सब आपको एक ही डेस्टिनेशन मिलेगा। वैसे ही हमारा यहाँ पे एफजी स्टैट सेक्शन है, ये चार पांच सेक्शन हमने वहाँ बना के रखे हैं। जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पे फैंटेसी टिप्स, यहाँ पे प्लेयर स्टैट्स, यहाँ पे टीम हेड टू हेड, यहाँ पे ड्रीम टीम आपको कैसी दिखनी चाहिए, सब आपको मिलेगा। एक दो टीम नहीं, सत्तर अस्सी टीमें मिलेंगी वहाँ पे अवेलेबल। आप जिस भी फैंटेसी साइट पे खेलते हैं, Dream11, My11Circle, HalaPlay, आपको हर किसी के लिए टीम्स मिलेंगी, तो आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। और यही सारे स्टैट्स यूज करके हमने टॉप फैंटेसी पिक्स निकाले हैं। जी हाँ, टॉप फैंटेसी पिक्स आपके लिए, ताकि आप जितने भी टीम्स बनाएं उसके कोर प्लेयर्स जो कि आपको कम, कम से कम एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स तो दिलवा दे, ऐसे प्लेयर्स हमने खोज के निकाले हैं आपके लिए। Netherlands से लोगन वैन विक और फ्रेड क्लासन, West Indies से शाई होप और अकील हुसैन। ये चार प्लेयर्स को अगर आप अपनी टीम में रख लें तो आपकी कोर टीम जो है ना ऑलमोस्ट सेटल लगती है। एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स तो आप कमा ही लेंगे। बाकी captaincy vice captaincy picks, full squad, player battles तो शायद नहीं मिलेंगी आपको इस वीडियो में, बट uh, क्योंकि खेली ही नहीं है आपस में एक दूसरे एक, एक दूसरे के साथ ये दोनों टीम, पहली बार बायलैटरल सीरीज में मुकाबला हो रहा है। लेकिन जो भी आपको डिटेल्स मिल सकती है, जितनी अवेलेबिलिटी है आपको मिलेगी, आप बस बने रहिए हमारे साथ। अब इसके आगे हम मिलेंगे बिल्कुल सारा डिटेल्स के साथ, जैसे कि हमने लिखा है stay tuned till the end for full details, आपको मिलेंगे सिर्फ इंट्रो के बाद।
नमस्कार दोस्तों, मैं रौनक कुमार केडी एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं इस वीडियो में, जहां पे आज हम आपको बात बात करने वाले हैं Netherlands और West Indies के मैच की। चलिए टाइम बिना वेस्ट किए चलते हैं पिच रिपोर्ट की तरफ, यानी पिच कंडीशंस कैसे हैं। तो पिच कंडीशंस हैं, वैसे तो वेन्यू है VRA cricket ground, pitch batting first मानी जाती है क्योंकि पिछले छह ओडीआई में पांच जो है बैटिंग फर्स्ट टीम जीती है और बैटिंग रिकॉर्ड 231 का है, तो 231 40 एक 230 से 40 के बीच में स्कोर बन गया, 250 के आसपास स्कोर बन गया फर्स्ट बैटिंग करते हुए, तो विनिंग स्कोर माना जाता है नॉर्मली। वेदर यहाँ पे बारिश होने के चांसेस हैं, तो इसलिए आप अगर बारिश हुई टॉस के आसपास देख लीजिएगा तो आप फास्ट बॉलर्स ज़्यादा लीजिएगा। वैसे हमको स्ट्रैटेजी बताएंगे और टीम बता के दिखाएंगे आपको, बट अगर बारिश हुई तो आप जो है फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा अपनी टीम में रख सकते हैं। वैसे वेदर में 17 डिग्री सेल्सियस और 51% ह्यूमिडिटी जरूर है, लेकिन ड्यू आएंगी नहीं, वो तो बारिश बारिश वहाँ पे होने वाली है ऐसा आसार लग रहा है, तो आप उसको ध्यान में जरूर रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। लेकिन हाँ, वैसे तो ये दोनों टीम आपस में बायलैटरल सीरीज में नहीं मिली, लेकिन इंटरनेशनल इवेंट में मिली है, तो उसमें West Indies का ऑब्वियसली पलड़ा भारी है। दो बार मिली है, दोनों बार West Indies ने इनको हराया। वर्ल्ड कप में भी जब लास्ट भिड़े थे 2011 में तो भी हराया था, आसानी से हरा दिया था। तो ये दोनों टीमों का मतलब आपस में वैसे कोई मुकाबला नहीं है, फिर भी मैच आपको और हमको फैंटेसी फैंटेसी के लिए खेलना पड़ेगा और फैंटेसी किस कौन से प्लेयर सबसे ज़्यादा पॉइंट्स आपको देंगे वो हम आपको बताने वाले हैं। चलिए पहले प्रोबेबल 11 देख लेते हैं। प्रोबेबल 11 इन दोनों टीम की ऐसी है, Netherlands की Musa Ahmed, Max O'Dowd, Vikramjit Singh, Bas de Leede, Scott Edwards, Peter Seelaar, Shariz Ahmad, Logan van Beek, Aryan Dutt, Clayton Floyd और फ्रेड क्लासन। ये आपके 11 प्रोबेबल 11 दिख सकती है आपको। इसके अलावा कुछ खास चेंजेस शायद स्क्वाड में देखने को आपको ना मिले। इसमें मेन प्लेयर्स कौन से कौन से हो गए आपके लिए, मैक्स जो जो ओपनिंग करेंगे, उसके बाद विक्रमजीत सिंह थोड़ी बीच में आपको स्टेबिलिटी दे देते हैं और उसके बाद आपको सीधे आते हैं यहाँ पे लोगन वैन विक। ये आपके बहुत प्रोस्पेक्टिव, बहुत अच्छे ऑलराउंडर माने जाते हैं। और ये देखिए जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पे लास्ट दस मैच में 78.7 यानी कि अठहत्तर दशमलव सात की एवरेज फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं दस मैचेस में, पिछले दस ओडीआई मैचेस में। तो आपको आपके लिए ये महत्वपूर्ण प्लेयर है। उसके बाद बॉलिंग लाइनअप इनकी ठीक ठाक है, मतलब अच्छी है, बैटिंग उतनी कुछ खास है नहीं। यहाँ पे स्कॉट एडवर्ड्स और पीटर सिलर सिलर पे बहुत ज़्यादा दारोमदार रहेगा इनके कप्तान और विकेट कीपर के ऊपर की इनको थोड़ा सा you know motivate करें और निकालें संकट दुविधा से। तो ये इनकी टीम है। यहाँ पे और कोई आपको चेंजेस या ऐसा कुछ देखने को मिलेगा नहीं। बात करते हैं West Indies के लेवल की, तो भाई साहब ये तो सुपरस्टार से भरती है, पूरे वर्ल्ड ओवर में क्रिकेट खेलते रहते हैं। वैसे Shai Hope, Brandon King, Shamar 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 बुरक ब्रुक्स, माफ कीजिएगा, Shamarh Brooks, Nicholas Pooran, Nkrumah Bonner और Rovman Powell, Kyle Mayers, Romario Shepherd, Jayden Seales, Akeal Hosein और हेडन वॉल्स। ये जो है प्लेइंग 11 इनकी West Indies की है। यहाँ पे ये है और इसमें अभी कुछ खास चेंजेस नहीं, बस एक जो है अल्जारी जोसेफ अभी फिलहाल अवेलेबल नहीं है फर्स्ट मैच के लिए, क्योंकि फाइनल खेल रहे हैं आईपीएल का ऑफकोर्स।
तो इसीलिए वो अवेलेबल नहीं हो पाएंगे इस मैच के लिए। इसके बाद वाले सेकंड ओडीआई के लिए शायद अवेलेबल हो जाएं, तो इसलिए वो एक चेंजेस देखने को मिल सकते हैं आपको सेकंड ओडीआई में, लेकिन फर्स्ट ओडीआई की ऑलमोस्ट यही स्क्वाड आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे अगर आपको हेडन वॉल्श का बताऊं यहाँ पे कि हेडन वॉल्श का देखिए वैसे तो 10 मैच में 65.6 का एवरेज फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं 10 पिछले 10 मैचेस में, तो ये आपको बस इसमें क्या, अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रहे हो ना तो आप हेडन वॉल्श को अपनी टीम में जरूर रखिए कि फर्स्ट बॉलिंग करते हुए काफ़ी खतरनाक, काफ़ी घातक साबित होते हैं। बाकी ये तो और कुछ इसमें वैसा कुछ है नहीं, ये टीम काफ़ी सॉलिड लग रही है अगेंस्ट Netherlands, तो इनको ऑब्वियसली जीत जाना चाहिए अगर मेरा से पूछे तो। अगर कुछ मतलब निराश, मतलब क्या बोलते हैं, उलटफेर नहीं हुआ तो क्रिकेट वैसे अनिश्चितताओं का खेल है, अनिश्चितताओं वाली कुछ हालत हो गई तो अलग बात है, बाकी तो ये ऑलमोस्ट सेटल्ड दिखाई दे रही है। चलिए अब बात करते हैं आवर फैंटेसी इलेवन की। आवर फैंटेसी इलेवन में यहाँ पे विकेट कीपर्स में निकोलस पूरन, शाई होप, ये दो जो है आपके विकेट कीपर्स हो सकते हैं। Netherlands के विकेट कीपर का उतना फैंटेसी पॉइंट्स कुछ आपको देने वाले हैं नहीं, इसलिए हमने उनको रखा नहीं है। ये दोनों आपको बैटिंग पूरी करके देंगे और पूरी प्लस फैंटेसी पॉइंट्स भी आपको मिलने वाली है, तो इन दोनों को आप ऑप्शन में रख सकते हैं। बैटर्स में Brandon King, Rovman Powell, Max Dodd और बेस डेलिड, ये चार आपके बैटर्स आपको दिखाई देंगे। चारों अच्छे फॉर्म में भी हैं, तो उतना कुछ यहाँ पे तफात होना नहीं चाहिए, कुछ फर्क पड़ना नहीं चाहिए आपके लिए। और यहाँ पे ऑलराउंडर्स की बात करें, लोगन लो, लोगन वैन विक और Romario Shepherd. Logan van Beek जो है ना Netherlands के सबसे महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं और यहाँ पे ऑलराउंडर्स में आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट्स दिलवा के दे सकते हैं, तो इनको तो आप अपनी टीम में ट्राई करें ही। और इनके बारे में बताऊं तो इस इस वेन्यू पे लास्ट के जो चार बैटिंग नॉक्स हैं, इकतीस, छः, इकतीस और चौंसठ, तो बैटिंग से तो पॉइंट्स दे रहे हैं और लास्ट चार बॉलिंग में दो, दो, एक, एक ऐसे विकेट लिए, तो विकेट्स भी काफ़ी ले रहे हैं और बैटिंग से रन भी काफ़ी बना के दे रहे हैं, खासतौर से इस वेन्यू पे। तो आपको यहाँ पे लोगन वैन विक को तो हंड्रेड परसेंट लेना ही चाहिए। रोमारियो शेफर्ड ये भी काफ़ी अच्छा करते हैं इस कंडीशन, मतलब सॉरी इन परिस्थितियों में, और खासतौर से अगर ये बैटिंग सेकंड कर रहे हो तो रोमारियो शेफर्ड को आप बिल्कुल अपनी टीम में रखें। और बॉलर्स में अकील हुसैन, जेडन सिल्स और फ्रेड क्लासन, ये तीन आपके बॉलर्स हो सकते हैं। अब इन तीनों बॉलर्स में आप अकील हुसैन का लास्ट पांच का बॉलिंग फिगर अगर आप देखें एक, एक, तीन, दो, एक, मतलब हर मैच में विकेट्स तो लेते ही हैं, इसलिए आपको फैंटेसी पॉइंट्स तो गारंटेड है। इसके अलावा जेडन सिल्स जो है यहाँ पे WestIndies के अपकमिंग स्टार्स माने जाते हैं, मतलब फास्ट बॉलिंग में आपको काफ़ी अच्छे पॉइंट्स दिलवा के दे सकते हैं। और फ्रेड क्लासन जो हैं यहाँ पे लास्ट पांच बॉलिंग फिगर्स, यहाँ पे नहीं मतलब लास्ट पांच बॉलिंग फिगर्स में बताऊं आपको दो, तीन, जीरो, दो, दो ऐसे है, मतलब हर मैच में विकेट लिया सिर्फ एक मैच में छोड़ के, और हर मैच में टू प्लस विकेट्स लिए, तो फैंटेसी पॉइंट्स आपको काफ़ी मिलने के चांसेस हैं। और लास्ट चार बॉलिंग इस वेन्यू पे जो इस इस वेन्यू पे खेले हैं उनमें तीन, तीन, जीरो, एक, मतलब दो बार थ्री विकेट्स हॉल है और लास्ट दो दो मैच जो इस वेन्यू पे खेले हैं उसमें तीन तीन विकेट्स हैं, तो आप फ्रेड क्लासन को भी ना मिस आउट करें। ये आपकी प्रोबेबल सॉरी फैंटेसी इलेवन जो है आपको ऐसी दिखनी चाहिए आपके स्क्वाड की। बाकी तो हम चलिए बात करते हैं अब किसके तरफ, जी हाँ आप समझ गए होंगे, आपकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए। इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी आपकी low to medium head to head में ज़्यादा टीमें लगाइए, स्मॉल लीग में ज़्यादा खेलें, ग्रैंड लीग में एक आध टीमें लगाइए, उतना रिस्क ना लें। और अभी तक का डेटा अगर पसंद आया हो आपको, हमारी सारी स्ट्रैटेजीज पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, तभी हम आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बताएंगे। नहीं नहीं मजाक कर रहे थे, आप लाइक कर देंगे, मैं मुझे पता है। बस हमें आप, आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ही बताने वाला हूं कि वैसे फैंटेसी पिक्स आपको टॉप के बता दिए थे मैंने। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में head to head small league में शे होप, लोगन वैन बिक आप रख सकते हैं और ग्रैंड लीग में निकलस पुरन, मैक्स और डोविड, ये आप चार प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हैं। इसके इनके अलावा अकिल हुसैन और फ्रेड क्लासन को भी आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं, बट ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी के रूप में इन दोनों को ट्राई कर सकते हैं। बाकी आपके लिए ये चार ऑप्शन हमने प्रोवाइड किए हैं, होपफुली आपको ये चारों अच्छे पॉइंट्स दिलवा देंगे। स्टैट्स के हिसाब से तो अच्छे पॉइंट्स दिला रहे हैं, अब उस दिन भी हम दुआ करेंगे, हम प्रे करेंगे कि आपको अच्छे पॉइंट्स दिलवा दें, क्योंकि स्टैट्स बैक करते हैं इनको और हम स्टैट्स पे ज़्यादा बिलीव करते हैं। फिलहाल इस वीडियो में जो है इतना ही था। होपफुली आप जब टीम बनाए तो आपको भी मजा आए और आप काफ़ी सारे पॉइंट्स जीते। बहरहाल जाने से पहले बस एक बार कहूंगा कि www.fantasygully.com हमारी वेबसाइट है, आप प्लीज़ चेकआउट कीजिए। यहाँ पे सिर्फ इस मैच का नहीं, वर्ल्ड ओवर में जितने भी मैचेस होते हैं डोमेस्टिक इंटरनेशनल, आपको हर किसी के फैंटेसी टिप्स टीम्स मिल जाएंगी, प्लेयर बैटल्स मिल जाएंगे, तो आप प्लीज़ चेकआउट वहाँ पर जरूर करिए और हमें हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो प्लीज़ कर लीजिएगा। हमारा एक ऐप, जैसा मैंने आपको बताया कि ऐप है गूगल प्ले स्टोर पर Fantasy Gully के नाम से, आप प्लीज़ चेकआउट कर लीजिए। वहाँ पे आपको सब कुछ फिंगर टिप्स पे मिल जाएगा, available, readily available. That's it from this particular video. अगर आपको मजा आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं Raunak Kumar Kedia from the Fantasy Gully so signing off till next time, take care.